तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यू mahindra bolero के B6 optional model के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस गाड़ी में आपको कौन-कौन से Specification देखने को मिलते हैं, साथ ही दोस्तों इस गाड़ी की प्राइस इस समय क्या चल रही है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस गाड़ी के कुछ फीचर्स के बारे में। तो इस गाड़ी में आपको चौदह सौ तिरानवे सीसी का फोर सिलेंडर का एम हॉक का seventy five B S six engine देखने को मिलता है, जिसमें कि अगर हम पावर की बात करें तो छिहत्तर दशमलव छियानवे बी एच पी की पावर छत्तीस सौ आरपीएम पर, वहीं अगर टॉर्क की बात करें तो दो सौ दस एन एम का टॉर्क बाईस सौ आरपीएम पर देखने को मिलता है। इसके अलावा इस गाड़ी में आपको सेवन सीट की सीटिंग कैपेसिटी देखने को मिलती है और यह गाड़ी फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है। साथ ही दोस्तों, इस गाड़ी में आपको साठ लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है और अगर हम माइलेज की बात करें तो ये गाड़ी सोलह किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज पेट्रोल में देती है, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। इसके साथ ही इस गाड़ी में कुछ एडिशनल फीचर्स जैसे कि music system, power steering, anti lock braking system, दो airbag, seat belt warning, child safety lock, crash sensor, NEBD आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की दो हज़ार चौबीस की न्यू प्राइस के बारे में। तो अगर आप इस गाड़ी को लेते हैं तेलंगाना के हैदराबाद सिटी से, तो इस गाड़ी की एक शोरूम प्राइस होगी नौ लाख नवासी हजार छह सौ रुपए, जिसमें आपका आरटीओ चार्ज इसी एक शोरूम प्राइस के साथ जुड़ेगा एक लाख इकतालीस हजार सात सौ चौवालीस रुपए। वहीं अगर आप इस गाड़ी का इंश्योरेंस करवाते हैं तो उसका भी जुड़ेगा बासठ हजार सात सौ बयासी रुपए। यानी कि दोस्तों सभी टैक्स और चार्जेस इंक्लूड करने के बाद इस गाड़ी की टोटल ऑन रोड प्राइस निकल कर आती है हैदराबाद सिटी की ग्यारह लाख छियानवे हजार एक सौ छब्बीस रुपए। अब दोस्तों ये जो प्राइस है वो हैदराबाद सिटी की है, लेकिन अगर आप इसी गाड़ी को किसी अदर सिटी से खरीदेंगे तो इस गाड़ी की प्राइस में थोड़ी बदलाव हो सकती है। तो आप नीचे कमेंट करके अपने शहर का नाम जरूर बताएं। अब दोस्तों आप इस गाड़ी को अगर फाइनेंस में खरीदना चाहते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के छह साल यानी कि बहत्तर महीनों का फाइनेंस आप करवाते हैं तो इसमें अगर आप कम से कम डाउन पेमेंट तीन लाख पांच हजार चार सौ छियासी रुपए करेंगे, उसके बाद आपका लोन अमाउंट बनेगा आठ लाख नब्बे हजार छह सौ चालीस रुपए का और इसी में आपका इंटरेस्ट रेट eight point nine percent लगाने पर आपकी हर महीने की किस्त बनेगी सोलह हजार दस रुपए और इसी के साथ आपको इस गाड़ी के लिए टोटल अमाउंट पे करना होगा ग्यारह लाख बावन हजार सात सौ बीस रुपए डाउन पेमेंट को छोड़कर। तो दोस्तों यही थे न्यू mahindra bolero के बी सिक्स ऑप्शनल मॉडल की न्यू प्राइस और उसकी फाइनेंस डिटेल। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।